Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. अगर आप Zerodha पे अपने शेयर को प्लेज करके मार्जिन मनी यूज करते हैं तो आपके लिए एक अच्छी न्यूज आई है, क्योंकि अब आप अपने प्लेज शेयर को बिना Unpledge किए भी इंस्टेंटली बेच सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम उन traders की बात करें जो कि आज की डेट में Pledging की जो सर्विस है उसको यूज नहीं करते हैं और उनके अकाउंट में बहुत सारे शेयर्स की डिलीवरी पड़ी रहती है, तो आपको Pledging की सर्विस डेफिनेटली यूज करनी चाहिए। इससे आप आराम से छह से सात परसेंट एक्स्ट्रा रिटर्न अर्न कर सकते हैं। तो इसको अगर आप और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप ये मेरा वीडियो देख सकते हैं जिसमें कि मैंने Pledging कैसे करते हैं और उसके क्या फायदे हैं इसको बहुत ही डिटेल में समझाया है। इसका मैं लिंक यहाँ पे दे दूंगा। I am sure कि अगर आप Pledging नहीं करते हैं तो इस वीडियो को देख करके आप Pledging करना शुरू कर पाएंगे। और अब अगर बात की जाए उन traders की जो कि ऑलरेडी जो Pledging की सर्विसेज हैं उसको यूज करते हैं और उसके अगेंस्ट जो मार्जिन मनी मिलती है उसके द्वारा वो अपने F&O या इंट्राडे के ट्रेड करते हैं। तो अभी तक आपके लिए प्रोसेस क्या होती थी, सबसे पहले आप अपने शेयर्स को प्लेज करते थे, उसके अगेंस्ट आपको हेयर कट के बाद मार्जिन मनी मिल जाती थी जिसको कि आप अपने ट्रेड्स के लिए यूज करते थे। लेकिन अगर आपको उन प्लेज जो किए गए स्टॉक थे उनको बेचना होता था तो सबसे पहले आपको Unpledge कराना होता था। तो Unpledge कराने की प्रोसेस ये होती थी कि अगर आज आप साढ़े तीन बजे से पहले Unpledge की रिक्वेस्ट कंसोल पे सबमिट करते थे तो अगले दिन, यानी कि अगर आप ये रिक्वेस्ट सोलह फरवरी को साढ़े तीन बजे से पहले सबमिट कर रहे हैं तो सत्रह फरवरी को आपके जो शेयर है वो आपके Kite या आपके मेन अकाउंट में दिखने लगते थे, जिसके बाद आप उनको बेच पाते थे। तो उस केस में कई सारे जो ट्रेडर हैं उनको नुकसान होता था। जैसे मान लीजिए कि आपने शेयर प्लेज कर रखे हैं और सडनली सोलह फरवरी को उसका प्राइस बहुत तेजी से भाग गया और आप इनको बेचना चाहते हैं तो आप इनको बेच नहीं पाते थे। आपको पहले Unpledge करने होते थे, सत्रह फरवरी को आपके अकाउंट में आते थे और हो सकता है कि सत्रह फरवरी को वापस इस शेयर का प्राइस गिर जाए। तो एक तो नुकसान ये होता था। दूसरा ये होता था कि मान लीजिए आपने कोई कवर्ड कॉल बेची हुई है और उसकी जब आप उसको एक्सपायरी तक होल्ड कर रहे हैं और मान लो वो इन द मनी चली गई तो उसके अगेंस्ट आपको शेयर्स देने होते थे। तो अगर आपके शेयर्स प्लेज पड़े होते थे तो भी आपको नुकसान हो जाता था। तो इस चक्कर में आपको कई बार अपने शेयर्स को टाइमली Unpledge कराना होता था और अल्टीमेटली क्या होता था कि आपकी जो कॉल है वो आउट ऑफ द मनी हो जाती थी। तो इस केस में आपको जबरदस्ती अपने जो शेयर है उसको कुछ देर के लिए Unpledge कराना होता था और फिर दोबारा से आप उसको प्लेज कराते थे।
लेकिन अगर अभी तक आप ऐसा करते थे तो आपके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज आई है, क्योंकि आपको ध्यान होगा Zerodha ने कुछ दिन पहले एक ये पी का जो सिंबल है वो दिखाना शुरू किया था, यानी कि आपके पास अगर मान लीजिए रिलायंस के 62 शेयर्स हैं फॉर एन एग्जांपल, उसमें से 50 आपने प्लेज कर रखे हैं, तो इस तरह से आपके अकाउंट में वो दिखने लग गए थे कि प्लेज्ड 50। पहले ये सर्विस नहीं होती थी, लेकिन कुछ दिन पहले Zerodha ने जो भी आपके प्लेज शेयर हैं उसको दिखाना शुरू कर दिया है आपके Kite अकाउंट में। और अब उन्होंने एक और सर्विस यूज की है कि आप इन शेयर्स को इंस्टेंटली बेच सकते हैं, यानी कि आपको अनप्लेज कराने की जरूरत नहीं है, आप पूरे के पूरे 62 शेयर्स इंस्टेंटली बेच सकते हो। तो इसके लिए आपको सिंपली जो भी कैश एंड कैरी की आप नॉर्मल सेलिंग रिक्वेस्ट प्लेस करते हैं उसी तरह की रिक्वेस्ट आप प्लेस करेंगे और आपके बासठ के बासठ शेयर बिक सकते हैं। पहले आपको 50 शेयर को अनप्लेज कराना पड़ता था और अगले दिन ही आप बेच पाते थे, लेकिन ये चेंज किया गया है जो कि I am sure आपके फायदे के लिए काम करेगा, क्योंकि अगर कोई शेयर आप इंस्टेंटली बेचना चाह सक-, चाहते हैं, अगर उसमें बड़ा मूव आया है, तो अब आपको अनप्लेज कराने के लिए एक दिन का वेट नहीं करना पड़ेगा। और इस इसको बेचने के बाद जो भी पैसा आपको मिलेगा उसके द्वारा आप दूसरे शेयर परचेज कर सकते हैं, F&O में ट्रेड कर सकते हैं, तो उसको आप उस पैसे को यूज भी कर पाएंगे सेम डे। इसके अलावा अगर कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की जाए तो जैसे ही आप प्लेज्ड जो भी quantity है आपके शेयर की उसका सेल ऑर्डर प्लेस करते हैं, तो आपका जो कोलेटरल मार्जिन है उन स्टॉक्स के अगेंस्ट जो भी आपको कोलेटरल मार्जिन मिला हुआ था वो घट जाएगा। और जब ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, यानी कि आपके शेयर्स एक्चुअली में बिक जाएंगे, तो आपको 80% जो भी क्रेडिट होगा ओवरऑल सेल्स का वो आपको मिल जाएगा। उसके द्वारा आप नई सिक्योरिटीज खरीद सकते हैं, F&O में ट्रेड कर सकते हैं, और सिंपली कभी भी कोई भी शेयर आप बेचते हैं तो आपको 80% उसी टाइम पे क्रेडिट मिल जाता है। और अगर आपने कोई F&O पोजीशन ऑलरेडी होल्ड कर रहे हैं जिसमें कि आप मार्जिन यूज कर रहे थे उन प्लेज शेयर का, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा या तो आप कैश ले आएं या किसी तरह से उन जो सिक्योरिटी है उसको स्क्वायर ऑफ वगैरह कर दें, क्योंकि अगर मार्जिन शॉर्टफॉल हो गया तो हो सकता है कि Zerodha आपकी जो पोजीशन है उसको ऑटो स्क्वायर ऑफ कर दे। और ऐसा क्यों होगा भाई, आप सोच रहे होंगे कि अगर आपने शेयर बेचे हैं तो उसको बेच करके तो पैसा आ जाएगा, तो ऐसे में Zerodha हमारी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ क्यों कर सकता है? तो उसका रीजन ये है कि कई बार जब आप अपने शेयर्स को कोलेटरल प्लेज करते हैं तो उसके अगेंस्ट आपको 90% तक का मार्जिन भी मिल जाता है। अगर अच्छी क्वालिटी के शेयर्स होते हैं तो आपको काफी अच्छा मार्जिन मिल जाता है, लेकिन जब आप उनको बेचते हैं तो आपको सिर्फ 80% क्रेडिट मिलेगा सेम डे। तो कई बार ये 10% की वजह से आपका जो ओवरऑल मार्जिन है शॉर्ट पड़ सकता है और उस केस में आपके जो F&O पोजीशन है उसको स्क्वायर ऑफ किया जा सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आप उन्हीं प्लेज शेयर्स को बेचें जिसका कि आप मार्जिन यूज नहीं कर रहे हैं।
इसके अलावा जो भी प्लेज स्टॉक्स हैं उसको आप ऑक्शन या पोस्ट मार्केट सेशन में नहीं बेच सकते, यानी कि रेगुलर जो सवा नौ से साढ़े तीन का सेशन होता है वहीं पे आप उनको बेच पाएंगे। इसके अलावा कई कैश इक्विवेलेंट Pledging होती है। जब आप मेरा Pledging वाला वीडियो देखेंगे तो आपको ये समझ आएगा, जैसे कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड हो गए, गोल्ड गवर्नमेंट की सिक्योरिटी हो गई, लिक्विड बीज हो गए, इसके अगेंस्ट आपको कैश मार्जिन मिलता है, तो ये भी आप इंस्टेंटली नहीं बेच पाएंगे। यानी कि अगर आपको लिक्विड बीज या सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड को बेचना है तो पहले उसको Unpledge कराना पड़ेगा। और इसके अलावा एक और अच्छा फीचर यह है कि मान लो आपने कोई प्लेज शेयर को बेच दिया और सेम डे ही दोबारा उतने शेयर को खरीद लिया, तो आपकी जो प्लेज्ड quantity है वो रीइंस्टेट हो जाएगी, यानी उनको दोबारा से आपको मैनुअली प्लेज नहीं कराना पड़ेगा, वो दोबारा से प्लेज्ड हो जाएंगे अपने आप, और उसके अगेंस्ट जो भी हेयर कट के बाद मार्जिन मिलता है वो आपके कोलेटरल मार्जिन में दिखने लग जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। इसके अलावा अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उनका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you so much for watching the video and God bless you all.